चुड़ैल कच्चे बादाम वाली। दूर जंगल के बीच एक गांव था जहां पर एक चुड़ैल का साया था। जब जब उस गांव में रात में कोई भेड़िया रोता तो वह चुड़ैल के लिए एक संकेत होता कि आज यहाँ पर एक बच्चे का जन्म हुआ है। आज वही भयानक रात थी। माँ, कितने प्यारे जुड़वा बच्चे हैं। पिता एकदम मुझ पर गए हैं। माँ, रहने दो, उसकी नाक देखो बिल्कुल मेरे जैसी है। तभी वहां पर चुड़ैल आती है और बच्चों को उठा लेती है। डर के मारे बच्चे रोने लग जाते हैं। माँ, मैं क्यों? मुझे इसे थोड़ी देर के लिए देखने दो। चुड़ैल जोर जोर से हंसते हुए, क्यों अगर देर से आती तो भी कौन सा इन बच्चों की जान बच जाती, हा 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 हा। यह सब पिता से नहीं देखा जाता और वह पास में रखा डंडा उठता है और चुड़ैल को मारने की कोशिश करता है। चुड़ैल ऐसा करने से पहले ही उसको अपनी शक्ति से रस्सी में बांध देती है और कहती है, चुड़ैल ना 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 ना, ऐसी गलती मत करना। ऐसा बोलते ही वह आसमान की तरफ उड़ जाती है। चुड़ैल, हम आज आएगा असली मजा। काफी दिनों के बाद ये कोमल कोमल बच्चों को खाऊंगी, आहा मजा ही आ गया। ऐसा कहते ही वह एक गुफा में चली जाती है। गुफा में और भी बच्चों की हड्डियां पड़ी होती है। चुड़ैल पास में रखी एक प्लेट में दोनों बच्चों को लिटाती है और दोनों को बड़े मजे से खाती है। अब ऐसा काफी दिनों तक चलता रहता है। जैसे ही किसी के घर बच्चों का जन्म होता, चुड़ैल उन बच्चों को उठाकर ले जाती और अपनी गुफा में जाकर उन मासूमों को खा जाती। गांव के लोग परेशान होकर एक तांत्रिक के पास जाते हैं। तांत्रिक, तुम अपने बच्चों के पैदा होने पर सारे दरवाजे खिड़कियां बंद रखना। किसी को भी पता नहीं लगना चाहिए कि किसी घर में बच्चे का जन्म हुआ है। गांव के लोग ऐसा ही करते। जिस घर में किसी बच्चे का जन्म होता, वह एक महीने तक अपने घर के दरवाजे खिड़की बंद रखता। ना आवाज बाहर जाती, ना किसी को पता चलता। चुड़ैल कराहते हुए, हम ये क्या हो गया है? हाय, भूख के मारे बुरा हाल होता जा रहा है और गांव के लोग एक भी बच्चे को जन्म नहीं दे रहे। कुछ तो दाल में काला है। एक घर का दरवाजा थोड़ा टूटा होता है। चुड़ैल घर में झांकना शुरू कर देती है। वह देखती है कि घर के अंदर बच्चे बड़े हो रहे हैं। चुड़ैल, हाय, जब तक इनके रोने की आवाज नहीं सुन लेती तब तक मैं इनको नहीं उठा सकती। अब क्या करूं? वह ऐसा सोचते हुए जंगल से गुजर ही रही होती है कि रास्ते में उसको एक बादाम बेचने वाली औरत मिल जाती है। चुड़ैल अचानक एक सुंदर स्त्री का रूप धारण कर लेती है। चुड़ैल, ये क्या बेच रही हो? बादाम वाली, कच्चा बादाम बेच रही हूँ दीदी। चुड़ैल, ये किस काम आते हैं? बादाम वाली, बच्चों को ताकतवर बनाते हैं। ऐसा सुनते ही चुड़ैल उस औरत को अपना असली रूप दिखा देती है। वह औरत डर के मारे भाग जाती है। चुड़ैल जोर जोर से हंसते हुए, हा हा हा, आई बड़ी बादाम बेचने वाली, बादाम तो अब मैं बेचूंगी। हा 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 हा, और वो भी कच्चा बादाम, हा हा हा, सोच सोच के मेरे मुंह पानी से भरा जा रहा है। अगले दिन चुड़ैल एक औरत के रूप में आती है और उसके सर पर एक बादाम से भरा टोकरा रखा होता है। चुड़ैल गाना गाते हुए, बादाम बादाम ए दादा कच्चा बड़ा। एक आदमी, अरे ये क्या, कच्चा बादाम, ये किस काम का? चुड़ैल, अरे ये तुम जैसों के लिए नहीं, ये तो अमीर लोगों के लिए होते हैं, जिनको अपने बच्चे अपने जैसे अकलमंद और ताकतवर बनाने होते हैं। तुम तो किसी भी तरफ से अमीर नहीं लगते, ना ही तुम्हारे बच्चे लगते हो। और हाँ, अगर होते भी तो तुम्हारी औकात नहीं लग रही कि तुम ये बादाम अपने बच्चों को खिला सको। आदमी, ए पागल बादाम वाली, तुझे पता है तू किससे बात कर रही है? चुड़ैल हंसते हुए, हाँ एक गरीब से। आदमी, बोल कितने के हैं ये बादाम और अपनी जुबान को लगाम दे। चुड़ैल, पूरे एक सौ रुपए के हैं, ले सकते हो। आदमी, ये ले पाँच सौ रुपए और दफा हो यहाँ से। चुड़ैल, अरे अरे आप तो बुरा मान गए साहब जी, ये लो बादाम। आदमी, अब समझी कौन हूँ मैं, अब निकल यहाँ से। आदमी बादाम लेकर घर जाता है और जैसे ही वह बादाम अपने बच्चों को देता है, बच्चों के पेट में जोर से दर्द होता है और बच्चे जोर जोर से रोने लगते। तभी उनकी आवाज सुनकर चुड़ैल वहां पर आती है और बच्चों को उठा ले जाती है। अब ऐसा अक्सर होने लगा। चुड़ैल बादाम बेचती, जैसे ही वह बादाम बच्चों के पेट में जाता, वह जोर जोर से रोते और बच्चों के रोने पर चुड़ैल उनको उठा कर ले जाती। गांव के लोग परेशान होकर उसी तांत्रिक के पास जाते हैं और कच्चे बादाम वाली बात भी बताते हैं। तांत्रिक, हम लगता है इसका आखिरी वक्त आ गया है, और हो न हो, ये कच्चे बादाम वाली ही चुड़ैल है। तांत्रिक गांव वालों को एक तरकीब बताता है और अगले दिन तरकीब के मुताबिक वही चुड़ैल उस गांव में आती है। चुड़ैल गाना गाते हुए, बादाम बादाम ए दादा कच्चा बादाम। एक आदमी उस चुड़ैल के साथ मोल भाव करते हुए उसको गांव के बीच लगे हुए गोले में ले आता है। जैसे ही कच्चे बादाम वाली उस घेरे में आती है, वह अपने असली रूप में आ जाती है। चुड़ैल गुस्से से, अरे पागल तांत्रिक, ये तू ठीक नहीं कर रहा। तांत्रिक, अरे पागल तो तू है जो मासूम बच्चों को उठा कर ले जाती है। चल अब तेरा आखिरी वक्त आ गया है। ऐसा कहते ही तांत्रिक एक मंत्र पढ़ता है। तांत्रिक ए हरी क्ली चामुंडाए विच्चे नमः, ए हरी क्ली चामुंडाए विच्चे नमः। जैसे ही मंत्रों का जाप होता है, वह गोला आग में बदल जाता है और चुड़ैल का अंत हो जाता है। आशा है आपको हमारी कहानी पसंद आई। ऐसी ही अच्छी कहानियों के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।